हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel determination study platform में। आज की इस वीडियो में हम CUET UG 2024 के लिए General Test के जीके पॉलिटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आ चुका हूं। पॉलिटी के इसमें क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे हम, तो सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है सारे, आपके CUET exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस। तो इन सभी क्वेश्चंस को जरूर से जरूर तैयार कर लीजिएगा। 100% की पॉसिबिलिटी है कि पॉलिटी जो हमारे पास पॉलिटी पार्ट में जितने भी क्वेश्चन आएंगे इनसे मैच जरूर करेंगे, ठीक है। तो इन सभी को पढ़ लीजिएगा, जरूर से जरूर तैयार कर लीजिए। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन से इसकी शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है, भारत का प्रधानमंत्री उसकी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव में भाग नहीं ले सकता जब। देखिए, भारत का जो प्रधानमंत्री होता है किसी सरकार के खिलाफ अविश्वास पत्र कब नहीं ले सकता है? जब वो सरकार राज्यसभा का सदस्य होगी, ठीक है। जब राज्यसभा का वो सदस्य होगी, जब वो सरकार ना, तब जो है प्रधानमंत्री अविश्वास प्रस्ताव में भाग नहीं ले सकता है। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, जब वह सरकार राज्यसभा की सदस्य होगी तब वह प्रस्ताव नहीं ले सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास है, भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु है, ठीक है। तो न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए राष्ट्रपति के लिए? तो राष्ट्रपति के लिए जो न्यूनतम आयु, कम से कम जो आयु होनी चाहिए 35 वर्ष की होनी चाहिए, तभी वह राष्ट्रपति बन सकता है भारत का, ठीक है। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, 35 वर्ष याद रखिएगा। और मैं बता देता हूँ, उपराष्ट्रपति बनने के लिए भी आपकी न्यूनतम आयु जो है 35 वर्ष ही होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, भारत का संविधान निम्नलिखित में किसका आश्वासन देता है? तो भारत का संविधान किसका आश्वासन देता है? ऑप्शन देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में कहा है, यानी कि इन सब में किसका आश्वासन देता है किसका नहीं देता है, ये हमें बताना है। तो देखिए, क्षेत्रीय अखंडता को नहीं, इसका आश्वासन संविधान नहीं देता है। संप्रभुता को नहीं, ये तो प्रभुता को बढ़ावा देता है, संप्रभुता को बढ़ावा नहीं देता है। संघ से अलग होने का अधिकार देता है, नहीं, ऐसा नहीं, ये एकजुट रह करके कार्य करने का आश्वासन देता है। तो ये तीनों जो है गलत है। तो क्या ऑप्शन सही हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। इनमें से कुछ भी संविधान आश्वासन नहीं देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 4 नंबर क्वेश्चन है। चौथा नंबर क्वेश्चन आपके पास है, भारतीय संविधान में 11वां मौलिक अधिकार कौन से संशोधन के बाद जोड़ा गया, ठीक है। तो 11वां मौलिक अधिकार जो है कौन से संशोधन के बाद से जोड़ा गया था? तो आपको याद रखना है जो 11वां मौलिक अधिकार है वो 86वें संविधान संशोधन के बाद से जोड़ा गया था, ठीक है। कब जोड़ा गया था? 86वें संविधान संशोधन के बाद जोड़ा गया था। आपकी नॉलेज के लिए मैं बता देता हूँ कि पीछे के मतलब ये तो 11वां मौलिक अधिकार है, लेकिन इसके पीछे 10 जो मौलिक अधिकार थे वो 1976 ईस्वी में 42वें संशोधन के बाद से जोड़े गए थे। तो ऑप्शन नंबर पहला तब होगा जब 10वें तक के मौलिक अधिकारों की बात करेगा। तो 10 तक के जितने भी मौलिक अधिकार हैं वो सभी 1976 में 42वें संविधान संशोधन के बाद से जोड़े गए थे, ठीक है। और इसकी बात करें यानी 11वें मौलिक अधिकार की, तो 11वां मौलिक अधिकार जो है 86वें संविधान संशोधन के बाद जोड़ा गया था और ये 2002 में जोड़ा गया था, ठीक है। तो इस तरीके से ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 5 नंबर क्वेश्चन है। उसके बाद से नीचे आपके पास जो है ऑप्शन दिए गए हैं। भारत के संविधान में मताधिकार की आयु कौन से, आगे लिखा गया है मताधिकार की आयु कौन से संविधान संशोधन के बाद 21 से घटाकर 18 कर दी गई है। तो किस संशोधन में जो मताधिकार की आयु जो है 21 से घटा करके 18 कर दिया गया है। आपको पता होगा कि जो वोट देने वाले व्यक्ति होते हैं अब उनकी 18 वर्ष की आयु होती है, लेकिन पहले जो है 21 वर्ष आयु होनी चाहिए थी, तब जाके कोई मत दे सकता है यानी वोट दे सकता है किसी प्रत्याशी को, ठीक है। तो इसमें सही ऑप्शन आपका हो जाएगा 61वें संविधान संशोधन में ये बात कही गई है कि 21 से घटा करके 18 वर्ष की आयु वाले व्यक्ति भी मत देने के योग्य हैं, ठीक है। तो 61वें संविधान संशोधन में ये कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास 6 नंबर है, निम्नलिखित में क्या भारत के संविधान में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के बाद जोड़े गए थे, ठीक है। तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के बाद से संविधान में क्या जोड़े गए थे, तो मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। ध्यान रखिएगा, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के बाद से क्या जोड़े गए थे, मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है मौलिक कर्तव्य सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में क्या शिक्षा के अधिकार परिधि में नहीं आते हैं, ठीक है। तो शिक्षा के अधिकार परिधि में कौन कौन क्या नहीं आते हैं, इनमें से देखिए ऑप्शंस में से सरकारी विद्यालय, प्राइवेट विद्यालय, मदरसा, प्राइवेट वित्त पोषित सरकारी विद्यालय। तो इनमें से देखिए सब तो आते हैं, लेकिन मदरसा जो है ना ये शिक्षा के अधिकार की परिधि में नहीं आता है, ठीक है। मदरसा जो है शिक्षा के अधिकार की परिधि में नहीं आता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यानी 8 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन हमारे पास है, यदि किसी केस में संविधान से संबंधित फैसला लेना हो तो किस कोर्ट में लिया जाएगा, ठीक है। तो संविधान से संबंधित जितनी भी फैसलाएं हैं वो सभी फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट केवल करता है, केवल सुप्रीम कोर्ट में। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, केवल सुप्रीम कोर्ट ही इसका फैसला कर सकता है, ठीक है। तो संविधान से संबंधित कोई भी फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट को ही करना होता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, केवल सुप्रीम कोर्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास यानी 9 नंबर क्वेश्चन है, नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुवंशित समान नागरिक संहिता क्या सुनिश्चित करने के लिए है, ठीक है। इसमें क्या कहा गया है कि एक बार और क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन क्या है, नीति निदेशक सिद्धांतों में अनुवंशित समान नागरिक संहिता क्या सुनिश्चित करने के लिए है। तो ये जो है राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए है, ठीक है। क्या सुनिश्चित करने के लिए, राष्ट्रीय एकता सुनिश्चित करने के लिए, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, पहला ऑप्शन, ठीक है। तो याद रखिएगा हमेशा कि जो नीति निदेशक सिद्धांत है वो क्या है, नागरिक संहिता को, राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए है, यानी इसको सुनिश्चित करने के लिए है। अगला क्वेश्चन आपके पास है 10 नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन शिक्षा के अधिकार विधेयक से संबंधित है, ठीक है। तो शिक्षा के अधिकार विधेयक से जो आपका संशोधन है वो कौन सा संबंधित है, तो 86वां जो संशोधन है संविधान का, यही जो है शिक्षा के अधिकार विधेयक से संबंधित है। तो याद रखिएगा शिक्षा के अधिकार विधेयक से संबंधित संशोधन कौन सा है, 86वां संशोधन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन आपके पास है, 26 नवंबर 1949 से पहले भारत में कार्य से कानून था, ठीक है। कार्य से कानून क्या था? देखिए 1949 की बात कर रहा है तो 24 नवंबर 1949 से पहले जो कार्य कानून था कि कौन सा था? भारत सरकार का अधिनियम 1935, ठीक है। तो भारत सरकार अधिनियम जो है 1935, यही कार्य कानून था। अब 12 नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीशों की संख्या संशोधन अधिनियम 2008 के बाद सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों में सीजीआई सहित, ठीक है, सीजीआई सहित की बात कर रहा है कि कुल संख्या क्या है, ठीक है। तो न्यायाधीशों की संख्या क्या है सीजीआई के सहित, सीजीआई को लेकर के भी मतलब पूरे सुप्रीम कोर्ट में जो है न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? 31 है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। याद रखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या सीजीआई सहित 31 है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा ने तिरंगे को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में कब अपनाया? ठीक है, संविधान सभा ने तिरंगे को कब कहा कि ये राष्ट्रीय ध्वज है? तो ये 22 जुलाई 1947 ईस्वी को अपनाया गया था। तिरंगा को राष्ट्रीय ध्वज बनाया गया था, ठीक है, 22 जुलाई 1947 को, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारे पास यानी 14 नंबर है, किसके नाम पर भारत सरकार के सभी अनुबंध समाप्त हो गए हैं? तो किसके नाम पर यानी किसके लिए सारे अनुबंध जो हैं भारत सरकार के हटा दिए गए हैं? तो इनमें से ऑप्शन देख सकते हैं, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, वित्त मंत्री। तो सही ऑप्शन आपका होगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति से जितने भी अनुबंध है सब हटा दिए गए हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी 15 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, मनुष्यों और नागरिकों के अधिकारों की घोषणा निम्न में से किस देश से संबंधित है? ठीक है, इसमें क्या कह रहा है कि मनुष्यों और नागरिकों के अधिकारों की जो घोषणा है किस देश से संबंधित है? तो किस देश में जो है मनुष्यों और नागरिकों के अधिकारों के बीच घोषणा हुई थी? तो फ्रांस में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, फ्रांस देश है, ठीक है, इस देश से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति, कार्य और कार्यकाल का वर्णन है? ठीक है, तो किस अनुच्छेद में राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति, कार्य और कार्यकाल का वर्णन है? ठीक है, तो किस अनुच्छेद में है ये? तो ये है हमारे पास 165वां अनुच्छेद में, ठीक है, 165वां अनुच्छेद में है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये बात का किस अनुच्छेद में लिखी गई है? 165वां अनुच्छेद में लिखी गई है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 17 नंबर क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है? ठीक है, अवशिष्ट शक्तियों की बात कर रहा है तो अवशिष्ट शक्तियां वे शक्तियां होती हैं, वे विषय जो केंद्र में न तो केंद्र में होते हैं, न तो राज्य में, न तो समवर्ती सूची में, उसे हम अवशिष्ट सूचियाँ कहते हैं, ठीक है। तो ये किसमें निहित होती है? तो ये जो निहित होती है सांसद में निहित होती है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जो अवशिष्ट सूचियां हैं ये सांसद में निहित होती हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी 18 नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, राज्य का एडवोकेट जनरल किसके प्रसाद के रूप में कार्य करता है? तो एडवोकेट जनरल की बात करें तो ये जो है राज्यपाल के प्रसाद में कार्य करता है, ठीक है, तो राज्यपाल के प्रसाद के रूप में कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो याद रखिएगा यहाँ से जो यहाँ से याद रखिएगा कि जो जनरल एडवोकेट जनरल होगा वो राज्यपाल के प्रसाद के रूप में कार्य करेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यानी 19 नंबर क्वेश्चन आपके पास है, भारत में निम्नलिखित निकाय में से किसका कार्य केवल सलाहकार प्रकृति तक ही सीमित है? तो केवल सलाह देने तक ही किसका कार्य सीमित होता है? विधान परिषद को। ऑप्शन नंबर पहला आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। याद रखिएगा कि सलाहकार प्रवृत्ति तक ही केवल सीमित है किसका कार्य? विधान परिषद का, ठीक है। इस सिक्किम को उत्तर पूर्व परिषद में कब शामिल किया गया? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, 2002 में जो है सिक्किम को उत्तर पूर्व परिषद में शामिल कर लिया गया था। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये 20 प्रश्न अच्छे लगे होंगे, अच्छे से समझ में आ गए होंगे और ये 20 प्रश्न आपको तैयार भी हो गए होंगे। किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम हो, अगर आप PDF पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मिल जाएगा, उस पर अगर आप एक बार मैसेज करेंगे और कह देंगे कि आप मुझे पॉलिटी, हिस्ट्री या स्पोर्ट किसी का भी जो किसी का भी आपको PDF चाहिए बोलेंगे, मैं कुछ क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। किसी भी तरीके की हेल्प लगेगी आप मुझे WhatsApp पे भी कंटेक्ट कर सकते हैं या आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। अभी के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।